असलाम लेकुम मेरा नाम है फिज़ा अब्दुलमनान उमीद करती हूँ आप सब लोग खेरियसे होंगे गोहर पब्लिशर में आप सब को खुशाम दीद हमारा मोचो है Redefining the Geography of Education through Digital Resources for Conceptual Learning और हमारी किताब का नाम है गोहर ग्रेस उर्दू Prep 5 Plus सफ़ा नमर 78 पे हम शुरू करने जा रहे हैं छोटिये भढ़िये का हर्फ इल्लस से जोड लेकिन उससे पहले हमारे पास हदायत हैं जो साजा के लिए हैं बच्चों को बताएं कि भढ़िये से कोई लफ शुरू नहीं होता लेकिन छोटिये भढ़िये के इस्तमाल और जुम्लों में इस्तमाल की मजीद मश करवाएं बढ़ते हैं आगे छोटिये और भढ़िये का हर्फ इल्लस से क्या करना है हमने जोड करना है ये लिफ या या फिर या आ या ये वा यो या फिर या ओ यो ये छोटिये यी या फिर य ई ये बढ़िये ये या फिर य ए ये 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 था चोटिये और भढ़िये का हर्फ इल्लस से जोड बढ़ते हैं आगे इल्फास पढ़ें हमें क्या करना है इल्फास को पढ़ना ह काफ के उपर शद हैं हम इसको दो बार पढ़ेंगे यानि ये काफ यक काफ लिफ का यक का ये वाव यो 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 ये लिफ या सीन मीम ये यासमीन ये लिफ या याद गाफ अलिफ गार रे गार याद गार ये मीम यम नून यमन ये लिफ या काफ वाव कू त या कूत बढ़ते हैं आगे इलफास का जुमलों में समाल ये ये यून का यो-यो है याद सबक याद करो याक याक एक जानवर है देख देख में चावल डालो यादगार ये शहीद की यादगार है बढ़ते हैं आगे ये की लिखाई की मर्श की तरफ जो के सफ़ा नबर 89 पे मजूद है सबसे पहले हमें क्या करना है नाम को तस्वीर से मिलाना है जैसे के यादगार को पहले ही यादगार से मिला गया है यहाँ पे हमें यकनी को मिलाना है यकनी के साथ यो-यो को मिलाना है यो-यो के साथ और आखिर में हमारे पास मजूद है याकूत इसको कहते हैं एक पत्थर का नाम है याकूत बढ़ते हैं आगे जुमले बना कर लिख आणवर है, खत्मा, यादगार, ये शहीद की यादगार है, याद सबक, याद करो, खत्मा, देख, ये देख, अंदर रखो, खत्मा, इमीद करती हूँ कि आपको ये की लिखाई की मश्क समझ में आगी होगी, किसी भड़े की रहनुमाई के साथ इसको दोहराते रहें, ताके रवानी बनी रहे, अगली वीडियो तक के लिए, अल्ला हाफिस,